हेलो दोस्तों, कैसे आप? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, GERMAN SHEPHERD DOG भारत में सबसे अधिक पसंद की जाने वाली तथा पाले जाने वाली नस्लों में से एक है, जो कि लैब्राडोर के बाद दूसरे सबसे चहेते डॉग के स्थान पर आते हैं और यह दुनिया के बेहतरीन डॉग्स में भी शामिल है। और इसी का फायदा डुप्लीकेट डॉग ब्रीडर उठाते हैं मिक्स ब्रीड बनाकर। तो ऐसे में हम असली GERMAN SHEPHERD को कैसे पहचान सकते हैं? तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको GERMAN SHEPHERD को पहचानने की कुछ ऐसे इजी ट्रिक्स बताने वाला हूँ, जिससे कि आप अगर GERMAN SHEPHERD खरीदने जाए तो आपको ओरिजिनल GERMAN SHEPHERD को पहचानने में काफ़ी हेल्प होगी। तो आइए जानते हैं। तो दोस्तों, ओरिजिनल GERMAN SHEPHERD को पहचानने की फर्स्ट ट्रिक है उसके कानों के जरिए। GERMAN SHEPHERD के कान सिर के ऊपरी भाग में मौजूद होते हैं, निचले भाग में चौड़े और ऊपरी भाग में नुकीले होते हैं तथा दोनों कानों के बीच की दूरी बेहद कम होती है। जैसे कि आप देख सकते हैं, लैब्राडोर की कानों की दूरी बेहद ज़्यादा है और यह सिर के साइड में और नीचे झुके हुए हैं। GERMAN SHEPHERD के कान दो से तीन महीने के बाद ऊपर की ओर खड़े हो जाते हैं और हमेशा स्ट्रेट रहते हैं। यह ट्रिक से आप ओरिजिनल GERMAN SHEPHERD को पहचान सकते हैं। दूसरा इजी वे है GERMAN SHEPHERD के पैरों की बनावट, जो कि अन्य डॉग के मुकाबले GERMAN SHEPHERD के पैरों के पंजे मोटे, चौड़े और फूले हुए होते हैं। एक ओरिजिनल GERMAN SHEPHERD के पिछले पैर मुड़े हुए होते हैं। अगर कोई ब्रीडर आपको स्ट्रेट पैर वाला GERMAN SHEPHERD दिखा रहा है तो सावधान हो जाइए, वो हंड्रेड परसेंट मिक्स ब्रीड है। GERMAN SHEPHERD के पिछले पैर अगले पैरों से छोटे होते हैं। जब ये खड़े होते हैं तो पिछला हिस्सा थोड़ा सा झुका होता है। GERMAN SHEPHERD लेते वक्त पैरों की जांच जरूर करें। तीसरी सबसे आसान ट्रिक है GERMAN SHEPHERD DOG की पूंछ। यदि डॉग की पूंछ ऊपर और रिंग के आकार में मुड़ी हुई है तो वह उसके नकली या मिक्स ब्रीड होने की पहचान है। एक ओरिजिनल GERMAN SHEPHERD की पूंछ आकार में हमेशा मोटी, घनी और सीधी होती है और यह नीचे की ओर झुकी होती है। यदि डॉग अलर्ट मोशन में खड़ा है तो उसकी पूंछ ऊपर हो सकती है, लेकिन नॉर्मली डाउन ही रहती है। तो डॉग लेते वक्त पूंछ की तरफ जरूर नजर घुमा ले। एक और तरीका है जिसके माध्यम से आप GERMAN SHEPHERD की प्योरिटी की जांच कर सकते हैं। यह ट्रिक थोड़ी मुश्किल हो सकती है। वह है उनके सिर की बनावट। एक ओरिजिनल GERMAN SHEPHERD का सिर चौड़ा और फैला हुआ होने के साथ नाक लंबी होती है, जिसे सामने से देखने पर उनके दोनों कान ट्रायंगल शेप में खड़े हुए नजर आते हैं तथा चेहरा पूरा दिखाई देता है। जैसे कि आप देख सकते हैं, लैब्राडोर के कान नीचे झुके हुए होने की वजह से चेहरा पूरा ढका हुआ लगता है। इसी वजह से GERMAN SHEPHERD की यह खासियत भी उसे खास बनाती है। नेक्स्ट ट्रिक के जरिए आपको GERMAN SHEPHERD को ग्राउंड में एक्सरसाइज करवा के चेक करना होगा। दोस्तों, GERMAN SHEPHERD DOG बहुत ज़्यादा फुर्तीले, तेज और चंचल होते हैं, जिसके कारण इनका एनर्जी लेवल काफ़ी ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से आपको इन्हें कंट्रोल करने में कभी-कभी दिक्कत होती है। इसका मतलब यह है इनके शरीर का एनर्जी लेवल भी एक ओरिजिनल ब्रीड की पहचान है। इसी वजह से GERMAN SHEPHERD को सिक्योरिटी डॉग के रूप में पुलिस और आर्मी में काफ़ी पसंद भी किया जाता है।
दोस्तों, ओरिजिनल GERMAN SHEPHERD को पहचानने का अगला इजी वे है उसके कोट के ज़रिए। GERMAN SHEPHERD के तीन कोट होते हैं, नॉर्मल, सिंगल और डबल कोट। नॉर्मल और सिंगल कोट में GERMAN SHEPHERD के शरीर पर छोटे-छोटे बाल होते हैं और GERMAN SHEPHERD की स्किन नज़र आती है। Double coat breed GERMAN SHEPHERD की स्टैंडर्ड ब्रीड है, जिसमें लंबे और घने बाल होते हैं। इसमें डॉग की स्किन नज़र नहीं आती और डॉग अट्रैक्टिव दिखता है। दोस्तों, ब्रीडर से GERMAN SHEPHERD के माता-पिता को भी दिखाने के लिए बताएं। इससे भी पता चलता है कि यह डॉग ओरिजिनल है या नकली। साथ ही साथ डॉग का हिस्ट्री शीट भी मांगे, जिससे कि आपको यह भी पता चलेगा कि यह डॉग रजिस्टर्ड है या नहीं। तो दोस्तों, अगर आप GERMAN SHEPHERD dog लेने जाए तो इन ट्रिक्स को ध्यान में रखते हुए डॉग की जांच करें, जिससे कि आपको एक सच्चा और अच्छा GERMAN SHEPHERD dog मिल सके। उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ ही साथ।